kajal और आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर FCI यानी कि फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया जो कि एक ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर हूँ। तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे आपके FCI watchman Punjab और हरियाणा दोनों के एग्ज़ाम डेट के और एडमिट कार्ड के बारे में। जी हाँ, आप जो है पिछले दो महीने से इंतज़ार कर रहे हैं एग्ज़ाम डेट को लेकर और एडमिट कार्ड को लेकर, तो आपका जो है वो इंतज़ार की घड़ी जो है गाइस समाप्त हो गई है। मैंने जो है एक साथ ही इस वीडियो में जो है दोनों बता दिया, पंजाब की भी हरियाणा की भी, क्योंकि फिर कमेंट अलग अलग आती तो परेशान होते लोग, इसलिए मैंने एक ही वीडियो में सब कुछ बताने की अपने हिसाब से कोशिश की है और दोनों ही जो भी प्रोसीजर है वो भी आपको समझाने की कोशिश की है। साथ ही साथ मैं जो है सेंटर भी बताऊंगी। आप ये कंफ्यूज रहते हैं गाइस कि पंजाब और हरियाणा स्टेट के जब फॉर्म अप्लाई किए गए तो इनके सेंटर एक जगह जाएंगे या अलग-अलग जाएंगे, या इनका एग्ज़ाम जो है एक ही दिन होगा या अलग-अलग होगा। तो सारे डाउट जो है आपको आज की इस वीडियो में दूर किए जाएंगे। देखिए जैसे कि आप देख सकते हैं करंट रिक्रूटमेंट ऑफ कैटेगरी वन, ये जो है FCI के जो है नोटिस यहाँ पर जारी हुए हैं। तो अगर मैं वॉच सबसे पहले FCI watchman Haryana की बात करूँ तो आपकी जो है 380 पोस्ट थी और इसके जो है ऑनलाइन फॉर्म जो है 20 अक्टूबर से 10 नवंबर तक जो है भर दिए गए थे। और वहीं अगर मैं पंजाब वालों की बात करूं तो इनकी पोस्ट थी 860 और इनके भी फॉर्म जो हैं 11 अक्टूबर से लेकर 10 नवंबर तक जो हैं भरे गए थे। तो गाइस मैं आपको जो बताने वाली हूँ वो बात ये है कि यहाँ पे अगर आप ध्यान दें तो यहाँ पे जो है एडवर्टाइजमेंट नंबर एक 2021 की FCI कैटेगरी का जो है लिंक जो है डाला गया है। तो यहाँ पे जो है अभी आपका जो है वॉचमैन हरियाणा वालों का जो है जो कि 380 पोस्ट थी उसकी जो है एग्ज़ाम डेट आपकी आने वाली है। ऐसा सोर्स से पता चला है आपके जो है ये मार्च के लास्ट वीक में यानी कि 30 मार्च तक आपका जो है ये एग्ज़ाम डेट का नोटिफिकेशन यहाँ डाल दिया जाएगा। अगर आपका 30 मार्च को ये एग्ज़ाम डेट होती है तो ये मान लीजिए आपका 15 मार्च तक तो जो है आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा, ठीक है। और बात रही गाइस पंजाब वालों की, तो इनका भी जो है एक दो दिन बाद ही आ लेगा। ऐसा नहीं है कि इनका पहले पंद्रह दिन पहले आ गया और आपका पंजाब वालों का आया नहीं है, आगे पीछे ही आपको ये देखने के लिए मिलेंगे। और रही बात एग्ज़ाम सेंटर की, तो गाइस एग्ज़ाम सेंटर भी इनके अलग-अलग जाने की पॉसिबिलिटी है, एक साथ ये एग्ज़ाम सेंटर नहीं रहने वाले हैं। तो अगर ये आपको जानकारी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को अभी लाइक कर देना। अभी के लिए guys thank you for watching this video.